बिस्मिल्लाइ विख्मान ररहीम अस्सलाम अलेकुम स्टुरेंट्स आई अम जैनफ फात्मा यूर साइंस टीचर तो हम पढ़ रहे थे यूनिट नंबर 11 जो कि है ट्रांस्पोर्ट इन यूमिन्स के बारे में इससे पिछले लेक्चर में हमने थोड़ा सा introduction पढ़ा हमने पढ़ा कि circulatory system क्या होता है उसके क्या components है heart का structure क्या है और अब हम देखेंगे vessels क्या क्या होते हैं और उनकी थोड़ी details की तरफ जाएंगे तो आईए शुरू करते हैं Blood vessels यहां मैंने differentiate किया between an artery and a vein अब इससे पिछले lecture में भी हम definition पढ़ चुके हैं मगर हम एक और दफा revise करेंगे Artery carries blood away from heart and a vein carries blood towards the heart Heart से जो blood बाहर लेके जाएगा vessel उसको हम कहेंगे कि वो artery है और जो vessel heart की तरफ blood को लाएगा उसको हम कहेंगे कि यह vein है अब दोनों के structure में क्या फरक है Artery has thick muscular walls Heart को पढ़ते हुए हमने देखा muscular क्या होता है जब देह सारे tissues एकटे होके एक strong सी wall बनाते हैं उसको हम कहते हैं muscular wall यहां पर लिखा है thick muscular wall मतलब यह muscular wall बाकी सारे vessel से जादा thick होती है क्यूं होती है आईए देखते हैं The pressure of blood is high क्यूंके artery में blood pressure जादा होता है as compared to veins इसलिए इसका thick होना ज़रूरी है अब पहले देखते हैं vein का क्या structure है Vane is wider and it has thin walls जो vein होती है उसकी walls होती है thin अब वो क्यूं होती है because the pressure of blood is low अभी मैंने बताया के artery में pressure जादा होता है veins में pressure low होता है blood का अब यह क्यूं होता है vein वो वाला vessel था जो blood heart की तरफ ला रहा था from the body अब जब हम normal physical movements करते हैं तो यह physical movements हमारी veins को मदद करती हैं कि वो blood को pump करके heart की तरफ ले जाएं मगर जब हमें blood चाहिए होता है body को तो अब सिरफ heart के उपर complete responsibility होती है कि उसने blood को इतनी जोर से pump करना है कि पूरी body तक blood पहुंच सके इसलिए यहां का pressure होगा high और यहां का pressure होगा low और ज़्यादा pressure को handle करने के लिए archery की wall होगी thick और क्यूंके कम pressure है इसलिए veins की wall होती है विलकुल thin अब देखते हैं capillaries का क्या function है capillaries they spread through the tissues of the body यह हमारे tissues में अच्छी तरह से फैली होती है they have very thin walls इनकी जो walls हैं यह बहुत ही thin होती है which means easy transport of materials between the tissue and the blood अब हमें यह समझना है कि tissue और blood के बीच में ऐसे कौन से materials हैं जिनकी transport हो रही है मैंने आपको पिछले lecture में बताया कि बड़ी veins और बड़ी arteries divide होती हैं छोटी tubes में और यह छोटी tubes और छोटी tubes में जब divide हो जाएं तो उनको कहते हैं capillaries और छोटी छोटी tubes हर तरह के cell तक पहुँच सकती हैं अराम से अब इनकी walls होती हैं बहुत थिन इसका मतलब कि आर पार अराम से material क्रॉस हो सकता है materials क्या थे जो हमने first lecture में पड़े यह थे हमारे nutrients, हमारे hormones gaseous exchange मतलब carbon dioxide और oxygen और किसी भी किसम का enzyme या waste product अब यहां पर हम example लेते हैं oxygen की हमारे पूरी body के हर cell को oxygen की जरूरत है और हर cell carbon dioxide produce कर रहा है अब carbon dioxide के remove होनी की भी जरूरत है और उनको oxygen फराहम करने की भी जरूरत है यह काम करेंगी हमारी capillaries और क्यूंकि इनकी wall बहुत थिन होती है यह सबसे असानी से यह काम कर सकती है अब देखते हैं double circulation जो मैंने heading दी है वो क्या है normal circulatory system क्या है आप लोगोंने पिछले lecture में समझ लिया इसको हम double circulation भी कहते हैं अब वो क्यूं मैंने बताया कि tissue में से हमारा carbon dioxide containing blood जाता है heart की तरफ अब यह carbon dioxide containing blood heart pump करता है towards our lungs ताके lungs carbon dioxide remove कर सकें और oxygen दे सकें हमारे blood को इन simple words हम कह सकते हैं ताके वो हमारे blood को purify कर दे अब यह कैसे होता है lungs में जब हमारा carbon dioxide containing blood पहुँचता है तब हम carbon dioxide exhale करके मतलब सांस बाहर की तरफ लेके carbon dioxide भी बाहर निकाल देते हैं जब हम inhale करते हैं तो हम इर गिट से oxygen अपने अंदर ले जाते हैं यह oxygen हमारा lungs हमारे blood को देता है और वो blood वापस आता है towards the heart और यह heart के पास जब oxygen containing blood पहुँच किया तो heart की responsibility है कि वो हमारी body के हर हिस्से तक इस blood को पहुँचा दे तो heart पहुँचाएगा यह oxygen containing blood towards our tissues इसलिए कहते हैं the blood passes through the heart twice आपने देखा कि एक तरफ से tissue tissues की तरफ से blood आ रहा है वो blood heart जो है lungs को भीज रहा है और दूसरे phase में lungs की तरफ से जो blood आ रहा है वो heart भीज रहा है towards the tissue मतलब total दो दफा हमारे heart से blood गुजरा इसलिए हम normal circulation को double circulation भी कहते हैं अब हम steps को थोड़ी detail में पढ़ेंगे पिछले lecture में मैंने diagram बना कर जो labeling की थी वो सारी terms अब use होने वाली है तो अगर आपने वो lecture नहीं देखा तो इस वीडियो को अभी pause करें जाएं वो lecture देखें और फिर जल्दी से वापिस आएं well done students अब हम थोड़ी detail की तरफ जाने लगे हैं यहाँ पर मैंने steps लिखे हैं और 1, 2, 3 के बाद 1, 2, 3 repeat हो रहा है 1, 2, 3 steps and 1, 2, 3 steps यह वो दो phases हैं जिनको हम double circulation कह रहे थे पहले मैं आपके लिए read कर देती हूँ हमने पढ़ा था के blood में tissues की तरफ से carbon dioxide containing blood आ रहा है और वो vessel जो heart की तरफ blood को ले की आएगा वो होगा हमारा vein और यहाँ पर इस बड़ी vein का नाम है वेना कैवा 2nd step is के यह right atrium contract करेगा the right atrium contracts pushing the blood towards the right ventricle contract करके यह right atrium blood को right ventricle की तरफ भेज देगा अब हमारा 3rd step क्या है the right ventricle contracts जब right ventricle की तरफ blood आ गया तो अब ventricle भी contract कर देगा and blood is transported towards the lungs through pulmonary artery और जब यह ventricle contract करेगा तो एक बढ़ी सी artery के थ्रू हमारा blood पहुंच जाएगा lungs तक इस artery को हमने कहा pulmonary artery यह हमारा phase 1 complete हो गया मतलब blood एक दफा हार्ट से गुजर गया अब देखते हैं दूसरी दफा कैसे गुजरेगा step 1 the blood containing oxygen from the lungs enter the left atrium through the pulmonary vein अब lungs से वापिस blood आ रहा है towards the heart जब यह heart में enter करेगा तो यह through pulmonary vein enter करेगा अब enter होने के बाद क्या होगा step 2 it the left atrium contracts pushing blood towards the left ventricle left atrium contract कर जाएगा और blood move हो जाएगा left ventricle के पास third step is that the left ventricle contracts transporting blood towards the whole body through ota जैसे पहले right atrium contract करके lungs की तरह blood भेज रहा था अब हमारा left ventricle भी contract करके blood भेजेगा मगर अब वो lungs की तरफ नहीं अब भेजेगा पूरी body की तरफ और इस बड़ी artery को जो के यह काम करती है उसको हम कहते हैं ota पिछले lection में भी through diagram हमें जादा अची समझाई थी तो इस दफ़ा भी हम diagram से देखते हैं कि हमारा passage of blood क्या होगा तो जैसा मैंने बताया कि heart has a complicated structure मैंने जो structure बनाया है यह quite simple है सिरफ आप लोगों को यह समझाने के लिए कि passage क्या होता है अब मैं blue marker use करूँगी for the de-oxygenated blood मतलब वो blood जिसमें carbon dioxide है उसके लिए मैं use करूँगी blue marker वेना कैवा के through वो blood जिसमें carbon dioxide है enter करेगा heart के अंदर enter करते ही सबसे पहले यह जाएगा हमारे right atrium में इसको हम right atrium लिख लेते हैं आर ए से मैंने represent किया है अब right atrium contract करेगा हमारा जो यहाँ valve मौजूद था मतलब gateway वो open हो जाएगा blood जो है वो move कर गया towards the right ventricle अब right ventricle के contract करने की बारी है right ventricle जब contract करेगा तो यह यहाँ से blood भेज रहा है through this vein towards the lungs जैसा मैंने बताया के this is the blood containing carbon dioxide इसलिए हमारा यह part मतलब phase 1 भेजे का blood towards the lungs ताके वो oxygen और carbon dioxide की through diffusion gaseous exchange कर सके अब देखते हैं कि दूसरे part of the heart में क्या हो रहा है हमारा blood आ रहा है अब oxygen containing blood और इसको मैं represent करूंगी through this red marker oxygen containing blood enters the heart through the pulmonary vein यह lungs से आ रहा है सीधा heart की तरफ आके यह enter करेगा हमारे left atrium में जिसको मैं लिख रहे ही हूँ LA से left atrium जब contract करेगा तो gateway open हो जाएगा मतलब valve open हो जाएगा और blood जो है वो चला जाएगा हमारे left ventricle की तरफ जिसको मैंने represent किया LV से अब जब left ventricle contract करेगा तो यह blood निकल जाएगा बाहर और through ota यह blood चला जाएगा to the whole body और आगे सिरफ ota ही नहीं लेके जाता बलके ota is a big large artery यह जाके divide होगा into smaller tubes और उसके बाद more smaller tubes जिनको हमने कहा था capillaries तो अब आपने देखा कि एक तरफ से carbon dioxide containing blood जा रहा है और आ रहा है और दूसी तरफ से oxygen containing blood है जो pump हो रहा है यह दोनों process simultaneously चलते रहते हैं दोनों atriums जो हैं वो इखटे contract करेंगे उसी तरहां दोनों ventricles भी इखटे contract करेंगे मतलब यह दोनों processes एक एक करके नहीं बलके simultaneously चल रहे होते हैं और जब एक साथ दोनों atriums contract करते हैं तो हमारी heartbeat का first sound S1 हमें सुनाई देता है जब यह relax करते हैं तो यह दोनों ventricles इखटे contract करते हैं और हमें अपनी heartbeat की दूसरी sound मतलब S2 सुनाई देती हैं heartbeat को हम पढ़ेंगे अपने next lecture में थोड़ी और detail में अभी के लिए इतना ही अपना बहुत ख्याल रखेगा खुदा आपस